हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको यह बताने जारा हूं कि कैसे आप अपने Motorola Edge 30 Fusion Android वाइल फोन में आप Screen Locking Sound Setting को आप Enable कैसे कर सकते हैं यानि कि On कैसे कर सकते हैं और Screen Locking Sound Setting जो है Enable करने के बाद यह Setting कैसे काम करेगी आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में Setting पेज ओपन करना है Setting page ओपन करिये और आपको Setting page में नीचे आना है और हिहाँ पर sound का option है sound पर आपको select करना है अब आपको sound के इस page मेंरी नीचे आना है और आपको London कि je option मिलेगा Screen Locking Time की इस option के ठीक सामने आपको यह बटन दे रखा है इस बटन को आपको select करेंगे तो ये blue color में button on हो जाएगा यानि कि आपकी screen locking sound setting आपकी enable हो जाएगी ठीक है अब ये setting जो है enable होने के बाद ये setting कैसे काम करती है ये मैं आपको समझा देता हूँ तो जब भी आप अपने while phone की screen को lock करेंगे तो आपको while phone एक sound create करेगा ठीक है इस तरीके से ये phone को lock करते समय और phone को unlock करते समय एक sound create होता है जब आप इस setting को enable कर देते हैं तो ठीक है अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि कैसे आप जो है ये screen locking sound setting screen locking sound setting को आप जो है shortcut तरीके से अपने mobile phone में इस setting को कैसे ढूंड सकते हैं ठीक है इसके लिए आपको करना है कि आपको जो मॉइल का setting page उपन करना है और आपको सबसे उपर यह search setting का option दिखाई देता है search setting पे select करना है और आपको search बारवे यह पर type करना है screen locking sound ठीक है यहाँ पर screen locking sound आप type कीजिए तो आपको नीचे की side screen locking sound का option show हो जाएगा तो इसे आपको select कर लेना है ठीक है इससे होगा क्या कि आपको mobile phone आपको direct इस setting में आपको लेकर आ जागा और इस setting को highlight करेगा इस तरीके से ठीक है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है screen locking sound setting को ढूंडने का ठीक है